हेलो विद्यार्थियों, मैं ललित वर्मा LV Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज के इस लेक्चर में मैं आप सभी को कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट numerical जो है सॉल्व करवाऊंगा। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन लिया गया है, क्वेश्चन यहाँ पर है कि 0.5 एंगस्ट्राम त्रिज्या के वृत्त में एक इलेक्ट्रॉन जो है तीन गुणे दस की घात पाँच चक्कर प्रति सेकंड की दर से घूमता है। वृत्त के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, वृत्त की त्रिज्या दी गई है आपको, यानी कि आर बराबर दिया गया है 0.5 एंगस्ट्राम, इतना दिया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए, चक्कर प्रति सेकंड की दर से घूमता है, ये आवृत्ति दी गई है, यानी कि एन बराबर आपको दिया गया है यहाँ पर तीन गुणे दस की घात पाँच चक्कर प्रति सेकंड, ये आपको आवृत्ति दी गई है, चक्कर प्रति सेकंड। और यहाँ पर लिखा है कि वृत्त के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी का मान ज्ञात कीजिए। उसके केंद्र पर जो है आपको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बी का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लिखेंगे वृत्त के केंद्र पर, तो वृत्त के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र होता है बी बराबर म्यू नॉट आई और बटे में होता है टू आर, ये सूत्र होता है। इसके अलावा वृत्त के केंद्र पर अगर हम लोग धारा ज्ञात करेंगे तो धारा के लिए सूत्र प्रयोग किया जाता है आई बराबर ई इंटू we और बटे में होता है टू पाई आर, ये होता है। इसको मान लेते हैं समीकरण एक और इसको मान लिया जाता है समीकरण दो। इसके बाद समीकरण एक में आई का मान रखने पर, रखने पर तो ध्यान दीजिए यहां पर आई का मान आपको रखना है, तो ये हो जाएगा फिर बी बराबर म्यू नॉट इंटू आई की जगह पे जब ये वाला आप मान रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा ई इंटू वी बटे में आएगा टू पाई आर, तो दो का गुणा हो जाएगा तो दो दूनी चार, इसके अलावा पाई और यहाँ पर हो जाएगा आर स्क्वायर, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए एक सूत्र होता है v बराबर आर ओमेगा, ये सूत्र होता है v बराबर होता है आर ओमेगा, और इसके अलावा ओमेगा बराबर होता है टू पाई एन, एन यहाँ पर आवृत्ति होती है। तो अगर ओमेगा का मान इसमें रखेंगे तो v बराबर कितना आएगा टू पाई एन, ये हो जाएगा ओमेगा की जगह पे, इसके अलावा इनटू में हो जाएगा आर, तो ये मान हुआ v का। तो इस v की जगह पे आपको ये वाला मान रखना है, तो यहाँ पर हो जाएगा फिर b बराबर म्यू नॉट इंटू ई, इसके बाद v का मान लिखेंगे आप two pi n into R, बट्टे यहाँ पर हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक आर जो है इससे कैंसिल हो जाएगा, इसके अलावा पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, दो से अगर आप इसको कैंसिल करेंगे तो दो एक कम दो, दो दूनी चार, इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर आएगा फिर बी बराबर, यहाँ पर आप लिखेंगे mu naught, mu naught into में हो जाएगा ई, इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर बचा है एन, यहाँ पर हो जाएगा एन बट्टे, यहाँ पर ध्यान दीजिए बट्टे में आएगा टू, इसके बाद यहाँ पर बचा आर, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए को पता होना चाहिए कि म्यू नॉट बट्टे फोर पाई बराबर होता है दस की घात माइनस सात, इतना होता है। तो अगर यहाँ से हम लोग म्यू नॉट का मान ज्ञात करें तो ये गुणे में आ जाएगा, यानी कि फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन इतना होगा। अब म्यू नॉट की जगह पे ये वाला मान रखेंगे तो यहाँ पर जब मान रखा जाएगा तो बी बराबर म्यू नॉट की जगह पे ये वाला मान रखेंगे फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, ई इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, इसका मान हो जाएगा एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस गुणे एन आवृत्ति है, इसका मान दिया गया है यहाँ पर तीन गुणे दस की घात पाँच बटे यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे आर, आर का मान ये दिया गया है लेकिन ये एंगस्ट्राम में है, इसको मीटर में बदलेंगे तो जीरो दशमलव पाँच गुणे दस की घात माइनस दस मीटर, ये वाला मान यहाँ पर रखेंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, इसके बाद इंटू टेन की पावर माइनस टेन, इतना हो गया। अब इसको आपको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए ध्यान दीजिए बी बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए चार गुणे पाई का मान रखेंगे आप तीन दशमलव एक चार गुणे यहाँ पर हो जाएगा एक दशमलव छः गुणे तीन और गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर माइनस उन्नीस और माइनस सात, इन दोनों को जोड़ेंगे तो दस की घात हो जाएगा माइनस का छब्बीस, इतना हो गया। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया दस की घात माइनस दस, जब ये ऊपर आएगा तो प्लस में आएगा, तो दस की घात दस और पाँच मिल के हो जाएगा दस की घात पंद्रह, इतना हो गया। बट्टे यहाँ पर ध्यान दीजिए दो पंचे दस, एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, यानी कि ये एक आ गया, एक से भाग करेंगे तो इतना ही आएगा। तो अब ध्यान दीजिए इनका गुणा करना है आपको, गुणा इस प्रकार से करिए कि गुणा आपको लिख के ना करना पड़े, डायरेक्ट यहीं पर हो जाए। ध्यान दीजिए पहले हमेशा छोटी संख्या से गुणा करते जाइए बड़ी वाले में, तो चार चौक सोलह, यहाँ पर ध्यान दीजिए चार एक कम चार, एक पाँच, चार तीन बारह, दो अंक पर दशमलव लगाए, दो अंक पर दशमलव लगा दीजिए। इसके बाद गुणे, इसका गुणा मत करिए नहीं तो यहाँ पर हो जाएगा सोलह तीन अड़तालीस, यानी कि चार दशमलव आठ आ जाएगा, तो फिर इसका गुणा आपको लिख के करना पड़ेगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए एक दशमलव छः गुणे तीन, ऐसा ही छोड़ दीजिए, गुणे दस की घात यहाँ पर माइनस छब्बीस से जब पंद्रह आप निकाल देंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आएगा माइनस का ग्यारह, इतना हो जाएगा। बी बराबर, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें आप सोलह से गुणा करिए तो सोलह छः छियानबे हासिल आ जाएगा नौ, सोलह पच्चे पचासी, पचासी और नौ चौरानबे, हासिल आ जाएगा नौ, फिर सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस और नौ मिलके हो जाएगा इकतालीस, हासिल आ जाएगा चार। यहाँ पर सोलह एक कम सोलह चार बीस, दो अंक पे यहाँ लगा है, एक अंक पे यहाँ पर लगा है दशमलव, तो तीन अंक पे दशमलव लग जाएगा, गुणे तीन गुणे दस की घात माइनस ग्यारह, यानी कि बी बराबर तीन छंग अट्ठारह, तीन चौक बारह एक तेरह, तीन एक कम तीन एक चार। इसके बाद ध्यान दीजिए इसमें जब गुणा करेंगे तो जीरो, यहाँ पर तीन दूनी छः, तीन अंक पर दशमलव लग जाएगा, गुणे दस की घात माइनस ग्यारह, यानी कि बी बराबर, इसको मानक रूप में लिखने के लिए दशमलव एक अंक के बाद होना चाहिए, तो छः दशमलव जीरो चार ऐसा लिख सकते हैं। इसके बाद वाली संख्या ध्यान दीजिए पाँच से छोटी है, तो यहाँ पर कोई भी अंक आपको बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। गुणे दस की घात यहाँ पर आ जाएगा माइनस दस, क्योंकि एक अंक दशमलव आप इधर लाए हैं, जब बाईं तरफ लाएंगे तो घात प्लस में वन बढ़ जाएगी, तो यहाँ पर आ जाएगा दस की घात माइनस दस। यहाँ पर हम लोग चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर रहे हैं, इसलिए टेस्ला, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि समान गतिज ऊर्जा वाले दो आवेशित कण समरूप चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करते हैं, यदि द्रव्यमानों का अनुपात चार अनुपात एक तथा आवेशों का अनुपात दो अनुपात एक हो तो उनके वृत्तीय पथों की त्रिज्याएं जो है वो किस अनुपात में होंगी। तो यहाँ पर बताया गया कि समान गतिज ऊर्जा वाले दो आवेशित कण, तो मान लेते हैं इनके द्रव्यमान जो है क्रमशः एम वन और एम टू है, तो इन दोनों का अनुपात दिया गया है यानी कि चार अनुपात एक, तो ये हो जाएगा चार बटे एक। इसके अलावा आपको आवेशों का अनुपात दिया गया है, इसको हम लोग मान लेते हैं क्यू वन बटे क्यू टू, इसका अनुपात दिया गया है आपको दो अनुपात एक यानी कि दो बटे एक। और वृत्तीय पथ की त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात करना है यानी कि आर वन बटे are to, ये आपको यहाँ पर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए बताया गया था कि समान गतिज ऊर्जा वाले दो आवेशित कण, तो आप यहाँ पर लिखेंगे चूंकि दोनों आवेशित कणों आवेशित कणों की गतिज ऊर्जाएं समान हैं, गतिज ऊर्जाएं समान हैं, ये क्वेश्चन में बताया गया है। तो अब ध्यान दीजिए गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो पहले आवेशित कण के लिए इसको लोग लोग मान लेते हैं वन, यहाँ पर वी वन. इसी प्रकार ध्यान दीजिए दूसरे आवेशित कण के लिए लिखेंगे तो half M two V two square, इतना हो गया। यहाँ पर एक बट्टे दो से एक बट्टे दो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए एम वन, इस एम टू के उधर लाएंगे तो बट्टे में हो जाएगा एम टू। यहाँ पर ध्यान दीजिए दिया गया है वी टू स्क्वायर, ये इधर आएगा बट्टे में तो V one square. M one बट्टे एम टू, इसका मान दिया गया चार बट्टे एक, चार बट्टे एक बराबर यहाँ पर आप लिख सकते हैं वी टू बटे वी वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए चार बटे एक दिया गया है, इससे आप क्या लिख सकते हैं, दो बटे एक का होल स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं इसको। इसके अलावा आपको दिया गया है वी टू बटे वी वन का होल स्क्वायर, तो दोनों के ऊपर स्क्वायर लग गया, इसका मतलब यहाँ पर आधार बराबर हो जाएंगे। तो आप बता सकते हैं वी टू बटे वी वन बराबर कितना आएगा, दो बटे एक। इसका मतलब अगर यहाँ से आप वी वन बटे वी टू ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा एक बटे दो। तो ये यहाँ पर वेगों का अनुपात आ गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए लिखेंगे यहाँ पर चूंकि आर बराबर होता है M V upon Q B, ये होता है यहाँ पर वृत्तीय पथ की जो त्रिज्या होती है इसका ये सूत्र होता है, इसी का हम लोग प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखिए पहले आवेशित कण के लिए, आवेशित कण के लिए, तो यहाँ पर आएगा आर वन बराबर हो जाएगा एम वन वी वन बट्टे में हो जाएगा क्यू वन, चुंबकीय क्षेत्र समान रहेगा बी। इसको हम लोग मान लेते हैं समीकरण एक। इसी प्रकार आपको लिखना है दूसरे आवेशित कण के लिए, यहाँ पर अब हो जाएगा दूसरे आवेशित कण के लिए, कण के लिए, इसके लिए हम लोग मान लेते हैं are to, यहाँ पर हो जाएगा एम टू वी टू बट्टे में हो जाएगा क्यू टू, चुंबकीय क्षेत्र समान रहेगा, इसको मान लेते हैं समीकरण दो। अब इसके बाद समीकरण एक भागे दो, यानी कि समीकरण एक को दो से भाग किया जाएगा। बाएं पक्ष को बाएं पक्ष से करेंगे तो आर वन बट्टे में आएगा are to, यहाँ पर ध्यान दीजिए दिया गया है एम वन वी वन बट्टे में है क्यू वन बी गुणे, जब इससे भाग करेंगे तो ये पलट के ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा क्यू टू बी और बट्टे में आ जाएगा एम टू वी टू। तो यहाँ पर बी से बी कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आर वन बटे are to बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए लिखिए आप एम वन बटे में दिया गया है एम टू, इसके अलावा यहाँ पर है वी वन बटे में है वी टू, इसके अलावा यहाँ पर दिया गया है क्यू टू और बटे में हो जाएगा क्यू वन। अब इसमें मान रखेंगे तो एम वन बटे एम टू, इसका मान है चार बटे एक, चार बटे एक, वी वन बटे वी टू एक बटे दो, क्यू टू बटे क्यू वन। यहाँ पर ध्यान दीजिए जो मान दिया गया था आपको क्यू वन बटे क्यू टू का दिया गया था, जब क्यू टू बटे क्यू वन ज्ञात करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटे दो, क्योंकि ये दो बटे एक था, यहाँ पर कितना आ जाएगा एक बटे दो, दो एक कम दो, दो दूनी चार, ये कैंसिल हो जाएगा, फिर दो एक कम दो, यहाँ पर भी एक, यानी कि ये आ गया आर वन बटे are to बराबर एक बटे एक, यानी कि आप बता सकते हैं आर वन अनुपात are to बराबर एक अनुपात एक। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है कि दो लंबे समांतर तार परस्पर तीन सेंटीमीटर की दूरी पर हैं, इनमें क्रमशः दो एम्पियर तथा तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। प्रत्येक तार द्वारा दूसरे तार की प्रति मीटर लंबाई पर लगने वाले बल की गणना कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, तीन सेंटीमीटर दूरी पर आर का मान दिया गया है आपको तीन सेंटीमीटर। इसके अलावा ध्यान दीजिए धाराएं दी गई हैं, एक को हम लोग मान लेते हैं आई वन, इसका मान दिया गया है दो एम्पियर। दूसरी धारा यानी कि दूसरे तार में जो बह रही है ये है यहाँ पर तीन एम्पियर। और प्रत्येक तार द्वारा जो है दूसरे तार की प्रति मीटर लंबाई पर लगने वाले बल की गणना कीजिए। प्रति मीटर लंबाई पर, इसका मतलब एफ बाई एल आपको ज्ञात करना है। सूत्र होता है म्यू नॉट बटे two pi into I one I two बटे आर. इस सूत्र का यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया तीन सेंटीमीटर, इसको मीटर में बदलेंगे तो तीन गुणे दस की घात माइनस दो मीटर इतना हो जाएगा। इसके बाद एफ बाई एल बराबर म्यू नॉट बटे टू पाई, इसका मान होता है दो गुणे दस की घात माइनस सात, इसकी जगह पे लिखेंगे गुणे आई वन, इसका मान रखिए दो, आई टू इसका मान हो जाएगा तीन बटे में आर का मान लिखेंगे तीन गुणे दस की घात माइनस दो, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए दो दूनी चार आएगा गुणे दस की घात, ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया माइनस का सात, ये ऊपर आएगा तो प्लस में आएगा, तो माइनस सात से ये प्लस का दो घट जाएगा तो यहाँ पर बचेगा माइनस का पाँच। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रति मीटर लंबाई पर बल ज्ञात कर रहे थे तो बल का मात्रक होता है न्यूटन, बटे में लंबाई है तो न्यूटन प्रति मीटर, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि एक धारा मापी के साथ चार ओम का शंट लगाने पर धारा मापी में वैद्युत धारा एक बटे पाँच रह जाती है। यदि इस प्रबंध में दो ओम का शंट और लगाएं तब धारा मापी में वैद्युत धारा जो है कितनी रह जाएगी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए दो स्थितियां हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए सबसे पहले आप लिखिए प्रथम स्थिति, प्रथम स्थिति इसमें ध्यान दीजिए चार ओम का शंट लगाने पर, यानी कि यहाँ पर प्रतिरोध दिया गया है आपको शंट तार का एस बराबर चार ओम, और इसमें लिखा है लगाने पर धारा मापी में जो वैद्युत धारा है वो यहाँ पर एक बटे पाँच रह जाती है। तो यहाँ पर धारा मापी में जो धारा होती है उसे हम लोग लिखते हैं आई जी से। तो यहाँ पर मुख्य धारा की एक बट्टे पाँच यानी कि ये इतना लिखा जाएगा, ये धारा मापी की धारा होती है आई जी, और यहाँ पर जो लिखा गया है आई बट्टे पाँच यानी कि मुख्य धारा का एक बट्टे पाँच रह जाती है, यही आपको यहाँ पर बताया गया था। तो ये हो गई इसकी प्रथम स्थिति। अब इसके बाद ध्यान दीजिए द्वितीय स्थिति, द्वितीय स्थिति तो इसमें कहा गया है यहाँ पर कि इस प्रबंध में दो ओम का शंट और लगाएं। तो आप लिखेंगे यहाँ पर कि इस प्रबंध में दो ओम का शंट लगाने पर, तो अब ध्यान दीजिए जब दो ओम का शंट और लगा दिया जाएगा तो जब यहाँ पर हम लोग शंट तार का प्रतिरोध ज्ञात करेंगे तो अब की बार मान लेते हैं इसको एस डैश। तो इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर एक में दिया गया है आपको चार और दूसरे में दिया गया है दो, तो यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे दो गुणे चार और बटे में यहाँ पर हो जाएगा चार प्लस दो, इसका मतलब ये आएगा चार दूनी आठ और बटे में हो जाएगा छः। अगर इसको आप दो से कैंसिल करेंगे तो दो चौको आठ, दो तिहाई छः, यानी कि चार बटे तीन ओम। अब यहाँ पर समझना है कि ये कैसे लिखा गया है। ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा था कि इस प्रबंध में दो ओम का शंट और लगाने पर, तो मान लीजिए एक शंट लगा हुआ था चार ओम का पहले, इसमें एक और लगा दिया गया है दो ओम का शंट, तो इसका मतलब इन दोनों शंट के जो यहाँ पर मान दिए गए हैं इन दोनों का क्रम कैसा होगा, श्रेणी क्रम होगा। और श्रेणी क्रम होगा तो इसका मतलब जब इन दोनों को हम लोग सॉल्व करेंगे तो ऐसा लिखना है आपको वन अपान एस डैश बराबर one upon S one plus one upon S two. इस सूत्र का प्रयोग करेंगे तो जब one upon S one plus one upon S two को सॉल्व करेंगे तो ये ऐसा आएगा वन अपान एस डैश बराबर, ध्यान दीजिए लाशा आएगा S one into S two, ये इधर आएगा तो S two plus S one. जब यहाँ से आप एस डैश ज्ञात करेंगे तो ये पलट जाएगा, यानी कि S one into S two और बटे में हो जाएगा यहाँ पर S one plus S two, ऐसा बन जाएगा। इसलिए यहाँ पर जब हम लोग प्रतिरोध ज्ञात करेंगे इस श्रेणी क्रम में तो इस सूत्र का प्रयोग किया गया डायरेक्ट। यहाँ पर ध्यान दीजिए टू इंटू फोर और इसके बाद फोर प्लस टू, वही यहाँ पर सूत्र बन गया है, इसलिए यहाँ पर ऐसा लिखा गया है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर आप लिखेंगे प्रथम स्थिति में, तो जब यहाँ पर हम लोग सूत्र प्रयोग करेंगे तो सूत्र होता है यश बराबर आई जी बटे I minus I G into capital G. इसमें अब मान रखेंगे तो यस का मान आपको दिया गया है, यहाँ पर हो जाएगा चार, आई जी इसका मान है आई बटे पाँच, इसके बाद आई माइनस इसका मान ध्यान दीजिए यहाँ पर आई बटे पाँच इंटू में हो जाएगा जी। इसके बाद ध्यान दीजिए चार बराबर यहाँ पर हो जाएगा आई बटे पाँच। इसके बाद ध्यान दीजिए इसका जब लाशा लेंगे तो यहाँ पर आएगा पाँच, इधर गुणा करेंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच से ये वाला आई घटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा फोर आई इंटू जी, इतना हो गया। अब इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर आई से आई कैंसिल हो जाएगा, इसके अलावा फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जब यहाँ से आप जी का मान ज्ञात करेंगे तो ये चार इधर गुणे में आ जाएगा, यानी कि चार गुणे चार, तो जी बराबर आ जाएगा सोलह ओम, इतना आ गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अब यहाँ पर आप फिर प्रयोग करेंगे दूसरी स्थिति का, तो यहाँ पर आप लिखेंगे द्वितीय स्थिति में। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, जब यहाँ से एच डैश ज्ञात करेंगे तो सूत्र प्रयोग करेंगे आई जी बटे, अब की बार यहाँ पर मुख्य धारा I dash मान लेना है और माइनस आई जी इंटू में हो जाएगा जी। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसका मान हम लोगों ने ज्ञात किया था चार बटे तीन, तो इसकी जगह पे लिखेंगे आप चार बटे तीन बराबर आई जी, इसका मान आपको पता है आई बटे पाँच, I dash यहाँ से हम लोग ज्ञात करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा आई बटे पाँच, इतना हुआ इंटू जी का मान ज्ञात किया गया सोलह, यहाँ पर हो जाएगा सोलह। अब इसमें ध्यान दीजिए, अगर आप यहाँ पर कैंसिल करना चाहें तो इसको कैंसिल कर सकते हैं, चार एक कम चार, चार चौ सोलह, इतना हो गया। तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटे तीन बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दिया गया है आई बटे फाइव बटे इसका लाशा लेंगे तो फाइव इधर गुणा हो जाएगा, five I dash minus I इतना हुआ और इंटू में हो जाएगा फोर। यहाँ पर ध्यान दीजिए फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, ये जो बचा है इसका इधर गुणा करेंगे तो यहाँ पर आएगा five I dash minus I, इतना हो गया। इधर इसका गुणा करिए तो तीन चौक बारह, इसके अलावा आई, तो फाइव I dash बराबर, जब ये इधर जाएगा तो प्लस में जाएगा तो बारह और ये मिल के हो जाएगा तेरह आई, इतना हो गया। जब यहाँ से I dash ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा तेरह आई और बट्टे में आ जाएगा पाँच, इतना हुआ। अब इसके बाद आगे ध्यान दीजिए, यहाँ से I dash आ गया, इसके अलावा आपको आई जी पता है तो इन दोनों का अनुपात ज्ञात करते हैं हम लोग। यहाँ पर आई जी और बट्टे में आप लिखेंगे I dash, तो आई जी का मान है यहाँ पर आई बटे पाँच और इसका मान यहाँ पर है तेरह आई बटे पाँच। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए पाँच से पाँच कट जाएगा, आई से आई कट जाएगा, यानी कि आई जी बटे I dash बराबर आएगा एक बटे तेरह। तो जब यहाँ से हम लोग आई जी ज्ञात करेंगे तो ये इधर आ जाएगा, यानी कि एक बटे तेरह I dash, इसका मतलब धारा मापी में जो विक्षेप रह जाएगा वो एक बटे तेरह रह जाएगा। ये आप बता सकते हैं कि अतः धारा मापी में विक्षेप एक बटे तेरह रह जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन जीरो दशमलव पाँच एंगस्ट्राम त्रिज्या की कक्षा में प्रति सेकंड दस की घात सत्रह चक्कर लगाता है, इसके फलस्वरूप उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण की गणना कीजिए। तो यहाँ पर आपको त्रिज्या दी गई है, आर का मान दिया गया जीरो दशमलव पाँच एंगस्ट्राम। इसके अलावा ध्यान दीजिए चक्करों की संख्या दी गई है, प्रति सेकंड चक्करों की संख्या एन बराबर दस की घात सत्रह, और यहाँ पर आपको चुंबकीय आघूर्ण एम का मान ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए, आर का मान जो दिया गया है इसे आप ऐसा लिख सकते हैं जीरो दशमलव पाँच गुणे दस की घात माइनस दस मीटर, मीटर में बदल दीजिए। इसके लिए ध्यान दीजिए सूत्र होता है एम बराबर आई इंटू ए। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आई बराबर सूत्र हम लोग प्रयोग करते हैं एन ई अपान टी। तो आई की जगह पे आप ये लिख दीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा एन ई बटे टी। इसके अलावा क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका क्षेत्रफल। तो m बराबर एन का मान हो जाएगा दस की घात सत्रह, ई इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस हो जाएगा, पाई इसका मान हो जाएगा तीन दशमलव एक चार गुणे आर, इसका मान दिया गया है तो zero point five into ten की पावर माइनस टेन का होल स्क्वायर, और इसके बाद बटे टी। अब टी कहाँ से लिखेंगे, क्योंकि बताया गया था कि प्रति सेकंड चक्कर लगाता है। प्रति सेकंड का मतलब जो समय दिया गया है टी बराबर आपको एक सेकंड दिया गया है, तो टी का मान आपको रखना है एक, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए एम बराबर, जब इससे आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए माइनस का उन्नीस है पावर में और यहाँ पर प्लस का सत्रह, तो उन्नीस से सत्रह घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगा दस की घात माइनस दो, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए एक दशमलव छः गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे इसका वर्ग करेंगे तो पच्चीस पच्चीस, दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, गुणे दस की घात हो जाएगा यहाँ पर माइनस बीस, इतना हो गया। एम बराबर जब आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे गुणा करके तो इसका मान लगभग आएगा एक दशमलव दो पाँच छः, इतना हो जाएगा, और गुणे दस की घात आएगा यहाँ पर माइनस बाईस। जब आप इसे यहाँ पर गुणा करेंगे और उसके बाद मानक रूप में लिखेंगे तो इतना ही आएगा एक दशमलव दो पाँच छः गुणे दस की घात माइनस बाईस, इतना हो जाएगा। और यहाँ पर हम लोग चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कर रहे थे, इसलिए एम्पियर मीटर स्क्वायर ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।